Welcome to my channel Zaiqa by Mina Hussain. Viewers, आज हम बनाएंगे sharedded chicken shami kabab। बहुत टेस्टी, आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। रेसिपी शुरू करते हैं। आधा किलो मेरे पास चिकन है, चिकन के ब्रेस्ट पीसेस हैं और ये बोनलेस होता है। और इसके अंदर हम एक टीस्पून, एक छोटा चम्मच नमक का इसके ऊपर अच्छे तरीके से रब कर देंगे, अच्छे तरीके से इसको मल देंगे और इसको हम पाँच मिनट का स्टे देंगे। और उसके बाद हम चिकन को पकने के लिए रख देंगे। चिकन में आपने पानी शामिल नहीं करना। ये अब नमक और चिकन अपना ही पानी रिलीज़ करेगा, जिसके अंदर ये बहुत अच्छे तरीके से कुक हो जाएगा। यहाँ पे चने की दाल है मेरे पास, आलू हैं और ये फ्रेश वेजिटेबल्स हैं। आप चाहें तो फ्रेश डाल लें और अगर आपके पास पाउडर फॉर्म में है तो आप पाउडर फॉर्म में डाल सकते हैं। इनकी पाउडर्स की रेसिपी मेरे चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड है। प्रेशर कुकर का इस्तेमाल करेंगे। एक पाव चने की दाल, आधा किलो आलू, आठ से दस सब्ज़ मिर्चें और हाफ़ टी स्पून नमक, एक टीस्पून ज़ीरा, एक टीस्पून कुटी हुई सुर्ख मिर्चें, एक टीस्पून सुर्ख मिर्चों का पाउडर, एक टीस्पून हल्दी और एक टीस्पून गरम मसाला, एक टीस्पून अदरक लहसुन का पाउडर और दो टीस्पून इसके अंदर प्याज का पाउडर जाएगा। और इसके अंदर पानी हम डालेंगे इतना कि हमारी फिंगर इसके अंदर डिप हो जाए। आप चाहें तो इसके अंदर मैंने जैसे पहले भी बताया प्याज और फ्रेश लहसुन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तकरीबन बीस से पच्चीस मिनट तक हम इसको टाइम देंगे। दूसरी साइड पे चिकन आप देख लें कि इसने कितना पानी रिलीज़ किया हुआ है। अब इसकी साइड्स को हम फ्लिप आउट करेंगे, यानी इसको हम टर्न कर देंगे और दूसरी साइड से भी हम पकने के लिए रख देंगे। चिकन भी यहाँ पे तकरीबन दस से पंद्रह मिनट लेगा। हमें चिकन को बहुत अच्छे तरीके से टेंडर करना है और ये अपने ही पानी में बहुत अच्छे तरीके से गल जाएगा। आप इस तरीके से कबाब ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा, ये आपको बहुत यूनिक टेस्ट वाले कबाब लगेंगे। तो अब आप देख सकते हैं कि चिकन की एक साइड पे कलर आ गया। अब हम इसको फिर अगेन टर्न करेंगे और दूसरी साइड पे भी हम कलर आने का इंतज़ार करेंगे और उसके बाद हम इसको साइड पे रख देंगे। चिकन लेकिन हमारा फुली गला होना चाहिए, टेंडर होना चाहिए। दाल और आलू भी गल चुके हैं। अगर इस टाइम पे आपको लगे कि इसके अंदर पानी रह गया है तो आप हाई फ्लेम पर वो पानी ड्राई कर सकते हैं। मिक्सचर के ठंडा होने का इंतज़ार करेंगे और इसके बाद हम इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। तब तक हम चिकन को अच्छे तरीके से श्रेड कर लेते हैं। चिकन अभी थोड़ा सा गर्म है तो मैं फोक की मदद से कर रही हूँ। आप जैसे ही चिकन ठंडा हो तो आप इसको हाथों के साथ भी आराम से श्रेड कर सकते हैं। ये मिक्सचर हमारा दाल और आलू का। अब इसके अंदर थोड़ा सा मैंने फ्रेश पुदीना और धनिया डाला। अब हम इसको चॉपर के अंदर चॉप कर लेंगे। अगर आपके पास चॉपर नहीं है आप इसको मैशर के साथ भी मैश कर सकते हैं। एक अंडा लेंगे और इसके अंदर डालेंगे, हाफ मैं अभी डालूंगी, हाफ मैं दूसरे बैच के अंदर डालूंगी।
तो ये हमारा मिक्सचर रेडी है। अभी शायद ये आपको थोड़ा सा लिक्विडी फील हो रहा हो, लेकिन जब इसके अंदर हम चिकन डालेंगे तो ये बिल्कुल सॉलिड फॉर्म में आ जाएगा। और kebab का मिक्सचर अगर हम बहुत ज़्यादा फुली ड्राई करें, कुछ लोग इसके अंदर मैदा वगैरह डाल देते हैं, तो उसके साथ kebab बनने में तो फ्लेक्सिबल होते हैं, लेकिन उनका टेस्ट फिर अच्छा नहीं आता। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा और फ्रेश धनिया डाला। उसके बाद हम श्रेडेड चिकन को डालेंगे और इसको हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे आप नमक मिर्च चख भी सकते हैं, अगर आपको कम लगे तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से थोड़ा सा और भी शामिल कर सकते हैं। अब हम सिर्फ हाथों को गीले पानी के साथ वेट करेंगे और हम kebab बनाते जाएंगे। अगर आपके पास कोई कुकी कटर है या फिर आपके पास kebab बनाने का मोल्ड है तो आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मुझे हाथों के साथ बनाने की आदत है तो मैं इसी तरीके से सारे kebab बनाती जाऊंगी। आपको kebab का मिक्सचर थोड़ा सा अगर पतला लगे या आपसे हैंडल ना हो रहा हो तो आप कुछ देर के लिए इनको फ्रिज में रख सकते हैं। तो अब दो अंडे लिए थे मैंने, उनको अच्छे तरीके से मैंने बीट किया और kebab इसके साथ लगा के हम इनको डीप फ्राई करेंगे। Kebab हमने थोड़े थिक बनाए हैं। Kebab के अंदर चूँकि हमने अंडा भी डाला हुआ है, इसलिए हम इन कबाबों को डीप फ्राई करेंगे। आपने इनको शैलो फ्राई नहीं करना। और जैसे ही इनके ऊपर खूबसूरत सा कलर आए हम kebab निकाल लेंगे। आई होप आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी, क्योंकि नॉर्मल रेगुलर kebab में जब हम इनको अच्छे तरीके से सब चीज़ों को मैश कर देते हैं तो फिर उसमें उसमें दाल का फ्लेवर तो बहुत ज़्यादा आ रहा होता है, लेकिन चिकन का फ्लेवर जो है वो कम हो जाता है। इस तरीके से आपको चिकन का फ्लेवर बिल्कुल अलग से आएगा। ये हमारी मज़ेदार sharedded chicken shami kebab ready हैं। आई होप रेसिपी अच्छी लगी होगी। मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट किसी और रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।